West indies ने गाबा का घमंड तोड़ दिया है तीस साल बाद। अब है मेलबर्न की बारी। क्या West indies पहला ओडीआई जीत जाएगा? दो टेस्ट मैचों की सीरीज थी जिसमें पहला टेस्ट Australia ने दस विकेट से जीता, लेकिन दूसरे टेस्ट में West indies ने आठ रन से Australia को हरा दिया। अब वनडे की बारी है, Australia वर्सेस West indies, इनके बीच में तीन ओडीआई मैच हैं। उसके बाद इनके बीच में होगी T twenty series, Hobart, Adelaide और पर्थ, यहाँ पर खेले जाएंगे तीन T20 मैच। फिलहाल कल है पहला ODI match West Indies versus Australia. क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन, क्या रहेगी pitch report, captain vice captain दो तीन मेंबर के और मिनी जेल के क्या रहेंगे, तो सब कुछ आपको बताऊंगा मैं। और कुछ ऐसे प्लेयर हैं Australia के जिन्होंने बिग बैश खेला है और वो इस मैच में डेब्यू करने वाले हैं, बहुत ही गजब के प्लेयर हैं, उनके बारे में आपको बताऊंगा मैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अपना चैनल है दोस्तों इसको कर लेना subscribe. Australia versus West Indies first ODI, ये मैच खेला जाएगा कल दो तारीख को नौ बजे मॉर्निंग में। वेन्यू है Melbourne cricket ground, Melbourne. Pitch report, आपने बिग बैश देखा था, हमने बिग बैश के सारे मैच कवर किए थे, कुछ रह गए थे, और आपको मैंने पिच रिपोर्ट दी थी बिग बैश में कि मेलबर्न की पिच कैसे होने वाली है। यहाँ पर दोनों का फ़ायदा होगा, न्यूट्रल विकेट है, बैटर को और बॉलर को यहाँ पर मदद होगी। और आप पीछे रिकॉर्ड भी देख सकते हो T20 के, हालांकि T20 और वनडे काफ़ी अलग होते हैं, लेकिन फिर भी आपको पिच समझ में आ जाएगी। इस मैच में मुझे लगता है कि Australia जीतेगी क्योंकि ये वनडे है और वनडे में जो West indies है उनकी टीम मुझे काफ़ी कमज़ोर लग रही है, लेकिन भाई इतिहास कभी भी पलटा जा सकता है, जिस तरह West indies ने दूसरा टेस्ट मैच Australia को हराया। प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं, Travis Head, Josh Inglis wicket keeper, Matthew Short, Steve Smith captain, Marnus Labuschagne, Cameron Green, Aaron Hardie, Sean Abbott, Xavier Bartlett, Lance Morris, Adam Zampa. इनमें से कौन कौन से प्लेयरों ने खेला था बिग बैश आपको बता दूं, Matthew Short, Josh Inglis, Steve Smith ने कुछ मैच खेले थे, कुछ मैच लबुशेन ने खेले थे, कैमरून ग्रीन ने शायद नहीं खेला बिग बैश, आरोन हार्डी ने कुछ मैच खेले, सीन एबट ने फुल मैच खेले, जेवियर बार्टलेट ने फुल मैच खेले। इसकी टीम थी ब्रिस्बेन हीट, जिन्होंने टाइटल जीता 2023 का, 2024 का। लांस मॉरिस, एडम जंपा, ये प्लेयर है जिन्होंने बिग बैश खेला है। और जितने अब करंट में प्लेयर हैं Australia के इस मैच में हैं वो सारे बिग बैश खेले हुए हैं, लेकिन हो सकता है कि प्लेइंग इलेवन में कुछ ना कुछ बदलाव हो जाए, क्योंकि ज़रूरी नहीं भाई ये प्लेइंग इलेवन हो।
प्लेइंग इलेवन चेंज होगी तो आपको मैं टेलीग्राम पर बता दूंगा। बाकी मैंने भाई पॉसिबल प्लेइंग इलेवन बना दी है। अब देखते हैं West indies की प्लेइंग इलेवन। मुझे कमज़ोर लग रही है West indies की टीम, लेकिन भाई इसमें भी बहुत से अच्छे अच्छे ऑलराउंडर हैं, जैसे रोस्टन चेज हैं, रमारियो शेफर्ड हैं, उसके बाद होज हैं, तो ये कुछ ऑलराउंडर अच्छे हैं, तो उनको रख के अपनी टीम बनाना। सबसे पहले हैं Alick Athanaze, Justin Greaves, Keacy Carty, Shai Hope captain और विकेट कीपर। ये West indies की दीवार है शाई होप, ये सौ भी मार सकता है Australia के खिलाफ, ध्यान रखना। रोस्टन चेज स्पिनर हैं और बैटिंग बढ़िया करते हैं। केविन होज बैटिंग बॉलिंग बढ़िया, रेमारियो शेफर्ड बॉलिंग बैटिंग बढ़िया, मैथ्यू फोर्ड, गुडाकेश मोटी, अल्जारी जोसेफ और ओसेन थॉमस। मुझे यहाँ पर इनका जो बॉलिंग अटैक है ये दो मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं, अल्जारी जोसेफ और ओशन थॉमस, ये विकेट निकाल सकते हैं फास्ट बॉलिंग में। अब दोस्तों ये देखो इनका जो स्क्वाड है, तो देखते हैं जैक फ्रेसर मैकगुर्क ये भी हैं भाई, और will Sutherland ये भी खेल सकते हैं भाई इस मैच को, ध्यान रखना। तो चलिए दोस्तों आपको देता हूँ मैं टीम दो और तीन मेंबर की, और कुछ प्लेयर ऐसे जिनके बारे में आपको बताऊंगा मैं जीएल के लिए, मिनी जीएल के लिए। सबसे पहले हम देखते हैं विकेट कीपर में कौन कौन से बल्लेबाज हमें अच्छा पॉइंट देगा। सबसे पहले मैं यहाँ पर शाई होप को लूँगा, ये दीवार है West indies की, और हो सकता है सौ भी मार जाए, विकेट कीपर भी हैं, आपको पॉइंट भी देंगे। जोश इंग्लिस ये भी विकेट कीपिंग करेंगे और ओपनिंग करेंगे, तो आप देख लेना। बाकी हो सकता है कि जोश इंग्लिस नंबर तीन चार पर खेल जाएं, जो भी होगा आपको मैं टेलीग्राम पर बताऊंगा टॉस के बाद। तो आप चाहो तो जोश इंग्लिस को ले सकते हो। उसके बाद बैटर में ट्रेविस हेड, स्टीव स्मिथ, ये दो प्लेयर मैंने रख लिए। आप चाहो तो मार्नस लबुशेन को रख सकते हो, एलिक अथानजे को रख सकते हो, केसी कार्टी को रख सकते हो। मुझे यहाँ पर ऑलराउंडर और बॉलर लेने थे, इसलिए मैंने भाई ये तीनों के तीनों प्लेयर नहीं लिए। आप रख सकते हो इनको, स्पेशल आप मिनी जीएल में रखना भाई, क्योंकि इनको कम ही लोग रखेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा भाई क्या करेंगे, Australia के प्लेयरों को लेंगे। ऑलराउंडर में एक दो तीन चार पाँच छः और सात, मुझे लगता है कि ये खेल जाएंगे सातों के सातों, और हो सकता है कि will Sutherland ये भी खेल जाएं, कंफर्म नहीं है, पहले आपको बताता हूँ मैं, टॉस के बाद आपको बताऊंगा मैं सही से। ये तो मैंने वैसे ही पॉसिबल प्लेइंग लेना आपको बना के दे दी ताकि आपको दिक्कत ना हो। जो मुझे पॉइंट देंगे मैं उन्हीं प्लेयरों को लूँगा। आरोन हार्डी को मैं नहीं लूँगा टीम में, केविन होज को नहीं लूँगा मैं, ग्रीवेज को नहीं लूँगा मैं। ये मैंने चार रख लिए ऑलराउंडर। आपके पास ऑप्शन है आरोन हार्डी हैं, केविन होज हैं, रख सकते हो, ग्रीव्स हैं, ग्रीव्स का तो कंफर्म भाई ये खेलेंगे खेलेंगे।
अब बॉलिंग की बात करते हैं। Lance Morris, Xavier Bartlett, Alzarri Joseph, Gudakesh Motie, Adam Zampa, Sean Abbott, Ford, Matthew Forde, Oshane Thomas, ये खेलेंगे इस मैच को। अब हमें जो पॉइंट, जो प्लेयर पॉइंट देंगे उन्हीं को रखेंगे। बार्टलेट बहुत अच्छी बॉलिंग की थी इन्होंने, ये खेले थे ब्रिस्बेन हीट के लिए। अल्जारी जोसेफ इनको मैंने रखा है, मैंने रखा एडम जंपा को, उसके बाद मैंने रखा है सीन एबट को। सीन एबट अगर पहले बॉलिंग आ गई Australia की तो ये करेंगे डैश में बॉलिंग, अगर पहले बैटिंग आ गई Australia की तो रन भी बना सकते हैं और विकेट भी लेंगे, तो ये बात का आप ध्यान रखना। तो यहाँ पर मोटिया है, इसको मिस मत करना भाई, ये आपको एक या दो विकेट लेके दे सकते हैं। उसके बाद ओशन थॉमस हैं, रख सकते हो। मैंने एक मैच देखा था, गुड़केश मोटिया ने पहली बॉल पर आउट कर दिया था एलबीडब्ल्यू, पाकिस्तान के विकेट कीपर हैं, उनको आउट कर दिया था रिजवान को। तभी कहता हूँ कि मोटिया आपके लिए बहुत खास होने वाले इस मैच में। मेरे पास तो प्लेयर बचे नहीं, वरना मैं रखता इनको। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं। दो तीन मेंबर के लिए मुझे ये दो प्लेयर बहुत ही अच्छे लगे। ट्रेविस हेड, ये टुक टुक करके नहीं खेलते, खेलेंगे तो अच्छी पारी, सौ मारेंगे तो सत्तर अस्सी बॉल में ठोक देंगे, ये ऐसे प्लेयर हैं। शाई होप, उसके बाद ये चारों के चारों बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, बैटिंग बॉलिंग देंगे। हालांकि मैथ्यू शॉर्ट्स का कंफर्म नहीं कि वो पूरी ओवर की बॉलिंग करेंगे, हो सकता है तीन से चार उनको दे दे। हाँ, बिग बैश में आपने देखा ना कि एक या दो ज़्यादा ओवर नहीं करते थे और पहला ओवर लेके आते थे, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर तीन से चार ओवर मैथ्यू शॉर्ट्स को दे सकते हैं स्टीव स्मिथ। अपनी टीम देख लेते हैं। Shai Hope, Travis Head, Steve Smith. अगर आपको एक्स्ट्रा बल्लेबाज ऐड करने हैं तो कर सकते हो, उसके लिए आपको ऑलराउंडर या फिर बॉलर में से किसी को ड्रॉप करना पड़ेगा। ऑलराउंडर में Matthew Shorts, Seifert, Roston Chase और ग्रीन, और भी हैं, आरोन हार्डी हैं, ग्रीव्स हैं, ये भी हैं, तो टॉस के बाद अच्छे से पता चलेगा। और बॉलर में जोसेफ, जंपा, ब्राटले और एबट। अगर Australia पहले बॉलिंग करे तो इनको आप ज़रूर अपनी टीम में सीबीसी कर देना भाई, क्योंकि यही पॉइंट दे जाएंगे आपको बहुत ज़्यादा।
तो चलो दोस्तों, आज की ये वीडियो थी, आपको कैसी लगी? और मिनी जीएल के लिए आप भाई West indies के प्लेयरों को चुनना, क्योंकि बहुत से लोग क्या करेंगे, Australia की प्लेयरों को कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे। तो सबसे पहले बताऊँ आपको मैं किन किन प्लेयर को आप सीबीसी कर सकते हो मिनी जीएल में। ये देख रहे हैं ना, रोस्टन चेज, इनको आप मिनी जीएल में कैप्टन करना। केविन होज को करना कैप्टन वाइस कैप्टन जीएल में, मिनी जीएल में रिस्की हो सकता है, लेकिन आपको पॉइंट दे जाएंगे। उसके बाद शाई होप तो हैं ही कैप्टन वाइस कैप्टन के दावेदार। तो ये थी आज की वीडियो, आपको कैसी लगी comment करके ज़रूर बताना, और अपना चैनल है Duhan Fantasy House, इसको करना सब्सक्राइब। तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक और ऐसी वीडियो में, धन्यवाद।